आज रोग हारियों का ही सन्निपात है, सन्निपात बाहुल है रोग हारियों का। जब लखनऊ की मीटिंग के लिए पर्चा बनाया और पर्चे में लिखा कि रोग हारी संगीति होगी, तो हमारे डॉक्टर यूएस लाल जी ने कहा कि ये क्या लिख दिया आपने, रोग हारी। हमारे डॉक्टर तो बड़े समझ नहीं पा रहे, वो कह रहे हैं इसको हटाओ। तो मैंने नीचे लिखा कि मैंने नीचे डॉक्टर्स भी लिखा है इंग्लिश में, उसको समझ जाएंगे। तो पुरानी जो जानकारी है, चूंकि पुराना हम तरीके से इकट्ठे हो रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि हम रोग हारी थे, यानी रोग का हरण करने वाले थे, तो हम ही लोग थे। और बुद्ध के को एक बार जब पत्थर लुढ़काकर मारने की कोशिश की गई बुद्ध को, तो एक पत्थर का टुकड़ा टूटकर उनके पैर में लग गया। उस पैर की सर्जरी करने के लिए जो व्यक्ति आया वो जीवक था, और जो वो उसने पैर की सर्जरी की, यानी पैर की खाल को बीधा और बीधकर जो की, ऐसे बीधने वाले को उस समय वेधी बोला करते थे, और इस वेधी से ही वैद बना बाद में, क्योंकि दो जो मात्रा हैं वैद वाली वो पाली में नहीं होती, तो वेधी से वैद बना। तो जो वेदी है उसको सर्जन बोलते हैं आज के समय, और जो रोगहारी है उसको फिजिशियन बोलते हैं। और भगवान बुद्ध यानी भगवान बुद्ध, भगवान बुद्ध भैषज्य गुरु थे। तो ये भैषज्य गुरु जो थे, लोग समझते हैं कि वो भी फिजिशियन थे या वो भी आ, सर्जन थे। भैषज्य माने होता है औषधि यानी मेडिसिन। तो वो मेडिसिन के जानकार थे। जो आयुर्वेद आयु बढ़ाने वाली वेदनाओं की जो दवाइयां थी वो उन्हीं से चलती थी। आयु बढ़ाने वाली वेदनाओं की जो औषधि थी जिसके भैषज्य थे के गुरु थे वो बुद्ध थे। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि आयु बढ़ाने वाली वेद यानी आयुर्वेद जिसको संस्कृत भाषा में बोलते हैं, उसके जो गुरु रहे हैं दवाइयों के वो बुद्ध रहे हैं, क्योंकि वो जो वो जड़ी बूटी खाते थे उसको वो अपने शरीर पर प्रभाव दे।
सर इसको अनम्यूट कर लीजिए, ये पता नहीं म्यूट कैसे हो गया।
ये डॉक्टर साहब कोई कोई दबाने से कर देता है इसको, मेरे यहाँ से तो होता नहीं।
ये ना ना ना, वो मेरे मेरे साथ ये दिक्कत हो रही है, आपका जो नाम है ना वो मेरे उसके एरो के नीचे आ जाता है। हाँ जी,
कोई बात नहीं। तो उस समय जो चुंद था, जब चुंद ने उनको खाना दिया और बुलाया, जो उनका आखिरी भोजन था मरने से पहले, तो जब उन्होंने भोजन किया तो वो कहते हैं कि वो कुछ जो आज के समय जो हम खाते हैं, जिसको कहते हैं कि मशरूम जो बोलते हैं, तो मशरूम का भोजन बनाया उस समय और वो मशरूम जहरीला मशरूम आ गया। तो बुद्ध ने खाया, खाने के बाद में बुद्ध समझ गए कि इसका शरीर पे क्या प्रभाव हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि चुंद, ये जितना भी खाना तुमने बनाया है मशरूम का, कुकुर मुत्ते का, इसको जमीन में गाड़ दो, दबा दो, किसी भिक्खु को मत देना। और उनको फिर मरणांत तक, यानी जो मरने के अंत तक की जो वेदनाएं होती हैं वो आने लगी और वो धीरे धीरे चलते रहे। उनको पता था कि शरीर छोड़ने का समय आ गया है, उनके कंट्रोल में थे जो डेथ थी। मैं ये बात इसलिए बता रहा हूं कि हमारे लोगों को चिकित्सक बोलते हैं, दरअसल जो चिकित्सा शब्द है ये भी बुद्ध का है, मगर ये चिकित्सक आधा कर दिया उन्होंने, इसको बोलते हैं विचिकित्सा। विचिकित्सा का मतलब है कि जो संदेह, जो डाउट मन में होते हैं उसको दूर करने वाले बुद्ध थे, जिन्होंने मनोविज्ञान का सबसे पहले पाठ पढ़ाया। उस विचिकित्सा से, क्योंकि विचिकित्सा शब्द पाली में बहुत चलता है, उस विचिकित्सा से ही विचिकित्सक बना और विचिकित्सक से ही चिकित्सक बन गया और चिकित्सक से ही चिकित्सालय बन गए, यानी संदेह दूर करने वाली, मन के संदेह दूर करने वाली आलय यानी शाला, यानी कि हॉस्पिटल। तो दरअसल ये रोगशाला है, रोगहारी शाला है। इसका जो सही शब्द है अस्पताल का, वो रोगहारी शाला है, मगर हम इसको बोलते हैं चिकित्सालय। चलता है तो चलता है, क्योंकि हमारी भाषा का बड़ा टेढ़ा मेढ़ा कर दिया, कुछ प्रयास करेंगे ठीक हो जाए, इसलिए रोगहारी। जब हमारे पर्चे पे रोगहारी लिखाई दे तो समझ लेना कि ये हमारे डॉक्टर के नाम है, ये हमारे पुराने डॉक्टर थे और हम ही डॉक्टर थे, क्योंकि जीवक हमारा जो डॉक्टरों का पितामह है और जो हमारी यूनिवर्सिटी रही है वो यूनिवर्सिटी हमारी तक्षशिला में थी। तक्षशिला के अंदर वो हमारा सबसे बड़ा मेडिकल हॉस्पिटल था और वो ऐसी यूनिवर्सिटी हमारी बारह थी। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब आप जुड़ेंगे और जोड़ेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम पहले जुड़े हैं और जुड़े हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम अभी बाबा साहब की वैसे डॉक्टर जो बने हैं, ये तो पुनरावृत्ति हुई है, ये तो पुनर्जागरण हुआ है। हम तो बुद्ध से और बुद्ध से पहले से भी डॉक्टर रहे हैं और तब डॉक्टर रहे हैं जब यहाँ कोई डॉक्टर होता ही नहीं था, तब हम ही डॉक्टर थे। हमने ही सारी औषधि खोदी, हमारे ही बुद्ध भैषज्य गुरु रहे हैं, हमने ही सारी वेद जो वेदी हैं यानी वैद्य रहे हैं, हमने ही ऑपरेशन किए हैं। और जीवक के बारे में तो कहते हैं कि उन्होंने खोपड़ी के भी ऑपरेशन किए हैं। एक कथा के अंदर आता है कि एक खोपड़ी में किसी में अंदर कुछ था और उन्होंने खोपड़ी खोल के और उसको ऑपरेशन किया और वो बांधा और उस औरत को वो हिले ना सात दिन तक, तो उसको खाट से बांध दिया, अच्छी तरह से टाइट कर दिया ताकि उसका जो सर है बिल्कुल भी ना हिले। ये सारी चिकित्साएं क्योंकि उस समय देसी होती थी वो करते थे। तो हमारे डॉक्टरों को गर्व से सीना चौड़ा होना चाहिए हमारे रोगहारियों का, कि वो जिनकी संतान है उनके महापुरुष, उनके पिता में है, उनके दादा दादी तो पहले से ही डॉक्टर रहे। हम तो खानदानी डॉक्टरों का घर है, हम तो खानदानी डॉक्टर रहे, हमारे तो हॉस्पिटल रहे, हम तो वी चिकित्सालय हमारे तो बहुत सारे ashok ने बनवाए और उन्होंने तो जानवरों के भी बनवाए, खाली ऐसा नहीं है कि मनुष्य के बनवाए, जानवरों के भी बनवाए।
हम उन महान चिकित्सकों की संतान हैं। इसलिए जब हम लखनऊ में मिलेंगे 26 दिसंबर को तो हमें ये गर्व होना चाहिए कि हम कितने बड़े जो डॉक्टर हैं उनकी संतान है और हमको उनसे भी बड़ा काम करना है। तो उस काम की शुरुआत जो डॉक्टर है उन्होंने सबसे ज़्यादा की है, क्योंकि जुड़ने और जोड़ने में जो सबसे ज़्यादा अग्रिम दिखाई दे रहे हैं वो हमारे डॉक्टर्स दिखाई दे रहे हैं। डॉक्टर्स तो हज़ारों की संख्या में पूरे देश में जुड़ चुके हैं और जुड़ रहे हैं लगातार और एक दूसरे को जोड़ रहे हैं और वो बाजी मार के ले गए जुड़ने और जोड़ने में, इसमें कोई शक नहीं है। कभी हम गर्व से कह सकते हैं कि डॉक्टरों का काम सबसे बेहतर रहा है अभी तक, बाकी लोग भी पीछे पीछे उनको देख, देखा देखी आ रहे हैं। तो जुड़ने और जुड़ने के तरीकों में जब भी वो बात करते हैं, हमारे डॉक्टर बात करते हैं या हमारे आम लोग जितने भी हैं, नॉन मेडिकल लोग हैं, वो बात करते हैं, तो वो सबसे पहले ये पूछते हैं कि हम क्यों जुड़ें और क्यों जुड़ें। और ये प्रश्न वाजिब भी है, ये प्रश्न रोज हम बताएंगे, क्योंकि जो नए लोग आते हैं वो पहली बार आते हैं, अगर उनका संदेह दूर ना हो, उनकी भी चिकित्सा ना हो, उनके डाउट क्लियर ना हो, तो वो चले जाते हैं। इसलिए कोई भी जो भी यहाँ पर आके कंसेप्ट बताए, वो दो सवालों का जवाब जरूर दे कि हम क्यों जुड़ रहे हैं और हमारा नेता कौन है। ये दो स्वाभाविक से क्वेश्चन है और ये बार बार बताने चाहिए। जुड़ने का नुकसान दुनिया में कोई नहीं बताता। आप किसी भी व्यक्ति से पूछेंगे, यहाँ तक कि जानवर से पूछेंगे, उससे पूछेंगे क्या क्या जुड़ने का कोई नुकसान है, तो फायदा हो ना हो मगर नुकसान नहीं है। तो ये तो गारंटी है कि जुड़ने से कोई नुकसान नहीं है, इसलिए जुड़ जाना चाहिए, इसमें कोई नुकसान नहीं है। और फायदे इसके इतने हैं कि आप शुरू से लेकर आखिर तक फायदे ही फायदे आप देखोगे। यहाँ पोर्टल के अंदर भी अभी एक सज्जन थे जिन्होंने ये कहा कि वहां मेरा नागपुर के अंदर एक डॉक्टर की आवश्यकता है, तो यहाँ डॉक्टर से कहा कि हम मीटिंग के बाद में नागपुर के डॉक्टर से बात कर लेंगे। यानी जुड़ने का ये फायदा है कि अगर आप जुड़े हुए हैं तो आपके कहीं भी कोई दिक्कत है, ये तो मेडिकल दिक्कत है, आपकी कोई ऑफिस में दिक्कत है, आपकी कोई पुलिस में दिक्कत है, आपकी कोई वकीलों से दिक्कत है, आपकी कोई कहीं पब्लिक में कोई दिक्कत है, आपकी कोई शादी ब्याह है, हारी बीमारी है, बच्चे का स्कूल का आना जाना है, कोई नौकरी है, पैसा है, हॉस्टल है, पढ़ाई है, लिखाई है, और कुछ नहीं है तो कहीं घूमने ही जा रहे हो। जैसे डॉक्टर यूवी सिंह जी घूमने के लिए गए थे, अभी बड़ोदरा गए थे, और बड़ोदरा में उनको वीदा पीपल के पांच लोग वहां मिल गए तो उनका घर बन गया वहां, यानी कि उन्हें कोई चिंता ही नहीं है, वो कहाँ है कहाँ नहीं है, बाकी लोग वो संभालेंगे, वहां कोई डर नहीं है। ये फायदा है। तो ये फायदा सभी लोग दुनिया में लेते हैं हमको छोड़कर, क्योंकि हमारा जो जुड़ने और जुड़ने का कार्यक्रम था वो लगभग 506 साल से बंद पड़ा है। हम ये भूल गए कि पूरी दुनिया में जुड़ने और जुड़ने का काम हमने तो शुरू किया। पहली दुनिया में जो सबसे पहला जो संघ बनाया, जो यूनिवर्सल संघ बनाया, जो पूरा नेशनलाइज संघ बनाया, जो महाभारत का पूरा संघ बनाया, वो हमने तो बनाया। और उसी संघ का खाली एक ही नाम था, संघ बोला करते थे। ये समण संघ तो हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि संघ पे कब्जा वमन लोगों ने कर लिया तो उनका वमन संघ हो गया, इसलिए हमको संघ की बजाय अब समण संघ बोलना पड़ता है। तो वो जो संघ बुद्ध ने बनाया उसका ये फायदा हुआ कि ईरान से लेके और बर्मा तक सारे लोग एक सूत्र में, एक धागे में और एक विचारधारा में और एक एक पंथ के पीछे आ गए और उन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा व्यापार किया। देखो कितना बड़ा फ़ायदा है कि ashok के बाद जब एक पंथ में बधे हम और धम्म में आए सारे के सारे लोग और एक ही हम विचारधारा में आ गए और जुड़ गए तो 26 परसेंट जीडीपी पूरी दुनिया की, आज तो हमारी माइनस में देश की जा रही है, तब दुनिया की 26 परसेंट जीडीपी और हम यहाँ के मालिक हुआ करते थे और सारी इंडस्ट्री हमारी हुआ करती थी और सब जगह हम ही काम करते थे और सारे खेत हमारे, सारे खलियान हमारे, राजा हम थे और सारी चीजें हमारे पास होती थी और हम मिलजुल के काम किया करते थे। तब कोई दिक्कत नहीं थी, तब कोई जाति नहीं थी, तब कोई वर्ग नहीं था, कोई भेद नहीं था। ये तो सब 500 साल पुरानी कहानी है जो आप किताबों में पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो वो जुड़ना और जोड़ना जब हमारा चला गया और संघ हमारा चला गया, हमारे बुरे दिन शुरू हो गए। क्या बुरे दिन शुरू हो गए? हम जो पढ़े लिखे लोग थे वो चले गए। अब लोग कहते हैं हम पढ़े लिखे कब थे? भाई ashok ने जो पत्थर पे किताबें लिखवाई, सबसे पहले तो पत्थर पे लिखवाई क्योंकि कागज था नहीं, पेन था नहीं, तो पहले अक्षर भी ashok के समय बने हैं जिनको धम्मलिपि बोलते हैं। जब वो पत्थर पे किताब लिखवाई तो खाली किताब लिखवाई यानी पढ़ने वाला भी तो कोई होगा। तो यहाँ जब कोई था ही नहीं तो हम ही लोग थे, तो पढ़ने वाले हम ही तो थे। वो किताब हमारे लिए थी, तो ईरान से लेके और बर्मा तक जो किताबें पढ़ते थे हम ही पढ़ते थे पत्थर की, और हम ही उनको याद किया करते थे, हम ही बताया करते थे और हम ही उनको उकेरा करते थे। बाद में जब ताम्रपत्र आ गया, तांबा आ गया, तो उसकी पत्तियाँ बनाने लगी, उस पर आने लगी। कुछ पत्तियाँ वैसी भी पेड़ पेड़ों की उस पर भी दिखने लगी, हालाँकि वो कामयाब नहीं है। तो पढ़े लिखे हम लोग थे सारे के सारे जब हम इकट्ठे थे। जब हम इकट्ठे थे सारे काम हमारे होते थे, मगर जब हम इकट्ठा होना हमारा बंद हो गया तो देखो पढ़े लिखे लोगों का पतन हो गया और वो अनपढ़ हो गए। जब वो टूट गए और बिखर गए तो वो जो 26 परसेंट जीडीपी वाले लोग थे वो भिखारी बन गए। जब हम अलग हो गए तो जो हमारे टीचर, जो हमारे भैंसे गुरु थे, जो हमारे चिकित्सक थे, जो हमारे वैद्य थे, जो हमारे रोग हारी डॉक्टर थे, वो सारे सारे खुद रोगी हो गए, यानी वो मानसिक रोगी हो गए, वो सारे रोगी हो गए, वो व्यभिचारी हो गए। जब हम सब अलग अलग हो गए, हमारे खानदान अलग बढ़ गए, तो हम आपस में लड़ने भी लगे और हम ये भूल गए कि हम तो एक ही परिवार के लोग थे। हमारे यहाँ तो ना जात थी, ना पात थी, ना टुकड़े थे, क्योंकि किसी भी साहित्य में पुराने में कोई जात के टुकड़ों का, जात का जिक्र नहीं मिलता, वर्ग का भी जिक्र नहीं मिलता, सिर्फ समण और बमण का मिलता है। और समण बमण का भी इसलिए बनता है क्योंकि बाहर से जो लोग आए वो वम थे, विपरीत थे, इसलिए समण बमण का जिक्र मिलता है। तो वो सारी चीजें जो हमें मिलती हैं वो हमें इकट्ठा होने से मिलती हैं, और सारी चीजें जो हमारी जाती हैं वो हमारे अलग होने से जाती हैं। अलग अलग होने से हमारा बहुत पैसा खर्च होता है। जैसे आज के समय जब हम बाबा साहब Ambedkar का जन्मदिन मनाते हैं और अलग अलग मनाते हैं और 6743 जातियों के लोग मनाते हैं या जो लाखों संगठन उनके लोग मनाते हैं, तो सभी पैसा खर्च करते हैं और लोग उनके बड़े कमाते हैं और उस जन्मदिन का कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। मगर अगर ये सभी लोग मिलके चौदह अप्रैल को जन्मदिन मनाएँगे तो इनका पैसा बहुत कम खर्च होगा और उसका प्रभाव बहुत ज्यादा होगा। पूरी दुनिया में पता चलेगा कि दो करोड़ लोग दिल्ली में एक साथ बाबा साहब का बर्थडे मनाते हैं, एक छत के नीचे, एक झंडे के नीचे और एक फोटो के नीचे।
तो दो करोड़ लोग जब एक साथ बर्थडे मनाएंगे, सड़कों पे आएंगे, तो वो गिनीज बुक रिकॉर्ड वाले हेलीकॉप्टर भेज के फोटो खींचेंगे उस बात का और पूरी दुनिया में खुद प्रचार करेंगे साढ़े सात साढ़े सात सौ करोड़ लोगों में। अगर यही दो करोड़ लोग जब छह दिसंबर को एक साथ इकट्ठे हो जाए, क्या कि हमारे बाबा साहब का मरण दिन है और हमको उनको श्रद्धांजलि देनी है, आदरांजलि देनी है, तो यही टीवी और मीडिया और सारे सारे इंटरनेशनल मीडिया वाले कैमरे ले लेके आपके पीछे घूमेंगे कि ऐसा क्या चमत्कार है कि दो करोड़ लोग दिल्ली के अंदर एक साथ एक टाइम पे एक साथ खड़े होके उनको मनाते हैं। तो फिर किसी को ये बताने की जरूरत नहीं है कि हम अलग हैं, किसी को ये बताने की जरूरत नहीं है कि हम इकट्ठे हैं, उसको खुद पता चल जाएगा, दुनिया खुद कहेगी अरे ये तो इकट्ठे लोग हैं। तो इकट्ठे लोग होते हैं तो उनका फायदा क्या होता है? उनको एजिटेशन नहीं करना पड़ता, उनको सड़क पे नहीं आना पड़ता, उनको सड़क पे आके डिमांड नहीं करनी पड़ती, उनको अपने एमपी एमएलए से ये नहीं कहना पड़ता कि ये काम करना, वो खुद करते हैं क्योंकि उनको ये पता है कि ये इकट्ठे हैं। ये ऐसे करते हैं ठीक जैसे कि दो करोड़ सिख इकट्ठे हैं, पूरी दुनिया को पता है कि वो इकट्ठे हैं, तो उनके पार्लियामेंट में काम अपने आप हो जाते हैं। वो कभी नहीं आते सड़कों पे, वो कभी नहीं एजिटेशन करते, उनके काम सारे के सारे सुचारू रूप से पूरी दुनिया में चलते रहते हैं। जैसे मुस्लिम कंट्रियों में जो मुस्लिम इकट्ठे हैं, अगर यहाँ किसी मुस्लिम को दिक्कत होती है तो वो चिल्लाते हैं क्योंकि वो इकट्ठे हैं, इसलिए मुस्लिमों का यहाँ कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता क्योंकि उनके पीछे उनके लोग उनके कंट्री में, चाहे बेशक वो लोग यहाँ के भारत के हैं मगर मजहब उनका मानते हैं, उनके साथ इकट्ठे हैं। तो यहाँ बाबा साहब ने हमको कहा कि भाई आप सब इकट्ठे रहना, और चूंकि बुद्ध आपकी अपनी पद्धति है, बुद्ध कोई रिलीजन तो है नहीं, इसको मानना तो पूरी दुनिया आपके पीछे खड़ी हो जाएगी, हम वो भी नहीं कर पाए, यानी कि हम बचने के हमारे सारे रास्ते बंद हैं। अब हमारे पास दुकान नहीं है, हमारे पास जमीन नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, और जो नौकरियां थी वो सारी सारी नौकरियां जा चुकी हैं, और हमारे पढ़े लिखे लोगों को नौकरियां मिलेंगी नहीं क्योंकि जात से नौकरी मिलेगी प्राइवेट सेक्टर में, और काम बारह घंटे लेगा और पैसे देगा बीस हजार तीस हजार। तो हमारे पास में अब कोई ऑप्शन नहीं बचा। जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं वो बेरोजगार घूम रहे हैं। बस हमारे पास में ऑप्शन है तो एक है कि हम जनसंख्या बल है हमारे पास में, और जनसंख्या बल में संविधान ये कहता है कि जिसके पास जितनी संख्या भारी है भाई मेरे पास आ जाओ। ये संविधान कहता है मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हें बचा लूंगा, मैं तुम्हें अपने बच्चों की तरह तुम्हारी पूरी सुरक्षा करूंगा, मैं बाबा साहब Ambedkar का लिखा हुआ संविधान हूं, मैं उनका चेयरमैनशिप में आया हूं, मैं तुम्हारा भला करूंगा। वो बाबा साहब की पूरी पूरी आपको दुहाई देता है कि आपके अधिकार इसमें बाबा साहब ने दिए हैं, पर कंडीशन है कि आपको इकट्ठा होकर उसके पास जाना पड़ेगा। अलग अलग नहीं सुनता संविधान। आप अलग अलग टुकड़ों में बटे रहोगे तो संविधान कभी नहीं सुनेगा। उसका नियम है, वो कहता है अलग अलग आओगे मैं मजबूर हूं, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, इकट्ठे होके आओगे तो जो चाहोगे वो मैं दूंगा, जैसे हुक्म करोगे मेरे आका वैसे मैं आपको दूंगा। ये संविधान का नियम है, ये संविधान कहता है।
तो हमें संविधान को जब दुहाई देते हैं कि संविधान हमें बचाएगा तो कैसे बचाएगा? संविधान कहता है कि भाई आप इकट्ठे होके आओगे तब मैं आपके लिए काम करूँगा और तब मैं मजबूत होऊंगा, ये मेरा नियम है। वो नियम आप मानते नहीं, वो नियम आप जानने की कोशिश नहीं करते, तो फिर आपका मरना तय है, फिर आपको बचाने के लिए कोई आने वाला नहीं है। इसलिए वी द पीपल ने सभी जितने भी लोग हैं, संगठन हैं, जिन्होंने पहले छोटे मोटे काम किए, हालांकि उन्होंने काम खराब ज्यादा किए हैं, अच्छे कम किए हैं। काम खराब इसलिए ज्यादा किए हैं क्योंकि उन संगठनों के रहते रहते हमारे सारे अधिकार चले गए, तो हमारा काम खराब हो गया। और अच्छा काम यह है कि चलो कुछ नहीं सब कुछ अच्छा है, तो ज्यादा खराब जो खराब काम किया है अब उनको अपना अच्छा काम करना चाहिए और बाबा साहब की वो बात माननी चाहिए कि हमको इकट्ठा होना चाहिए। तो इस कड़ी में वी द पीपल ने उनको 2019 में नवंबर 8 को बुलाया दिल्ली के अंदर, एक सभा की और सब में मैसेज भेजा कि भाई आओ सब इकट्ठे हो जाओ। आए तो वे जरूर, पर उन्होंने सबने एक हिडन तरीके से ये कहा कि हम इकट्ठा तो होना चाहते हैं मगर नेता हम ही रहेंगे। ये उनकी सबकी इच्छा थी और वो सारे अलग चले गए, उन्होंने फिर जिक्र नहीं किया। मगर वी द पीपल में जो साधारण लोग हैं उन्होंने भी कमर कस ली कि अगर ये नेता नहीं मानते तो कोई बात नहीं, हम नेताओं से नहीं है, वी द पीपल नेताओं से नहीं है, वी द पीपल वी द पीपल से है, हम भारत के लोग से है। तो हमने अपने जैसे साधारण लोगों से बात करनी शुरू करी और कमाल का रिजल्ट ये आया कि साधारण लोगों को ये बात बहुत जल्दी समझ में आ गई कि भाई नेताओं के पीछे मत भागो। बाबा साहब ने कभी नहीं कहा था कि नेता के पीछे भागना है, बाबा साहब ने तो ये कहा था कि तुम्हें इकट्ठे होना है, ये नेता तुम्हारे पीछे खुद आ जाएंगे। तो हमने इकट्ठा होना शुरू किया और इस बात को प्रचारित करना शुरू किया कि हम समण संघ हैं, क्योंकि नेताओं ने कहा कि संगठन बना लो, हमने कहा संगठन नहीं बनाएंगे, हम तुम्हारी तरह पैसे नहीं लेंगे, क्योंकि पैसे की जरूरत नहीं पड़ती। इकट्ठा होने के लिए कौन से पैसे की जरूरत पड़ती है कि भाई इकट्ठा होना है, कहीं बात करनी है तो आ जाओ कहीं फ्री की जगह पे, किसी पार्क में आ जाओ, किसी के घर आ जाओ, किसी वाल्मीकि मंदिर में आ जाओ, किसी आहते में आ जाओ और अपनी दो दो रोटी बगल में दबा के ले आओ, एक एक पानी की बोतल या पानी में मिल जाता है, और पूरे दिन वहां बातचीत करो, रोटी खाओ, निकल जाओ। इसमें पैसे की कहाँ जरूरत पड़ती है? वही पैटर्न एडॉप्ट किया वी द पीपल ने। वी द पीपल पैसे नहीं लेता पब्लिक से और जिंदगी में कभी लेगा भी नहीं। तो लोगों ने कहा कि फिर आप सब इकट्ठे हो रहे तो क्या करोगे? तो लोगों को एक आशंका रहती है और उनकी ठीक आशंका है, क्योंकि जितने भी लोग इकट्ठे हुए हैं, चाहे वो समाज के नाम से इकट्ठे हुए हैं, सामाजिक, चाहे वो धर्म के नाम से इकट्ठे हुए हैं, चाहे वो समता सैनिक दल दलबल के नाम से इकट्ठे हुए हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के नाम से इकट्ठे हुए, उन सब की एक इच्छा है और सबका एक उद्देश्य है कि सबको वहां नेता बनना है, किसी को एमएलए, किसी को एमपी, किसी को मिनिस्टर, किसी को काउंसलर। और ये बात सौ परसेंट सच है। इसलिए जब कोई वी द पीपल के आदमी से ये कहता है कि तुम क्या करोगे, तो उसका आशय ये होता है कि तुम नेतागिरी कब करोगे, कब नेता बनोगे, कब टिकट की लाइन में लगोगे, कब पार्टी बनाओगे, ये उसका डाउट रहता है। ये डाउट उसका जायज है उसका पूछना, मगर यहाँ ये बात अच्छी तरह से तय है कि संघ कभी नेतागिरी में नहीं जाता, संघ कोई ब्रांच नहीं बनाता, ये संघ है, संगठन नहीं है, वो पैसे नहीं लेता, इसका रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। और इससे बड़ी बात यह है कि संघ का मालिक संघ होता है, इसका मालिक कभी जीवन में व्यक्ति नहीं हो सकता। इसका एक नियम होता है संघ का कि जिस दिन इसका मालिक व्यक्ति घोषित होगा उस दिन ये अपने आप खत्म हो जाएगा। जैसे आपने कहानी सुनी होगी कि एक हमारा बंदा था जिसको ये वरदान था कि वो जिसके सर पे हाथ रखेगा तो वो मर जाएगा, और वो अपने सर पे हाथ रखेगा तो वो खुद भी मर जाएगा। ये वही कहानी है संघ की कि संघ अगर व्यक्ति को आगे बढ़ाएगा और व्यक्ति को अगर नेता मानेगा तो संघ उसी समय खत्म हो जाएगा। ये इसका नियम है। तो लोग कहते हैं काम कैसे करोगे? अरे काम ऐसे ही करेंगे भाई जैसे संविधान करता है। संविधान का नेता संविधान होता है, देश का नेता संविधान होता है। वो लोगों को काम देता है, मगर वो लोग संविधान को आके कहते हैं, जब लोकसभा में आते हैं, जब राज्यसभा में आते हैं, तो वो संविधान को इंगित करके कहते हैं। वहाँ डिप्टी स्पीकर को स्पीकर को इंगित करके नहीं कहते, वो संविधान को स्पीकर, वो हाउस को कहते हैं कि हाउस संविधान है, कि हाउस हमने ये किया, हाउस हमने किया। वही तरीका, वही पैटर्न यहाँ विनय से लिया गया, वही संविधान से लिया गया। इसलिए डरने की कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो आँख बंद करके, अगर आपको बुद्ध पे, आपको Ambedkar पे, आपको संविधान पे यकीन है तो ये वही नियम है, आप अपनी आँख बंद करके यहाँ आ सकते हैं, बिल्कुल सौ परसेंट गारंटी के साथ आ सकते हैं कि आपकी कोई भी फीलिंग यहाँ खराब नहीं होगी, क्योंकि काम तो आप ही को करना है। काम कौन करेगा? काम तो आप करोगे ना। नियम कौन बनाएगा? नियम तो संघ बनाएगा, और संघ कौन है? संघ तो आप हो। जितना काम करोगे उतना है। तो जो नियम आपने बनाना है वो बना लेना, जो करना है वो कर लेना, क्योंकि संघ सब में शामिल होता है, संघ को अपना मानता है। संघ का नियम है कि दुनिया में कहीं भी कोई समण समाज का व्यक्ति है वो संघ का मेंबर है। जो ज्यादा काम करते हैं वो एक्टिव है, जो कम काम करते हैं वो इनएक्टिव है, जो यहाँ से लड़ झगड़ के जाते हैं या गाली भी देने आते हैं वो भी इसके मेंबर हैं, क्योंकि वो समण समाज में पैदा हुए। यही संघ की खास बात है कि संघ कभी किसी को छोड़ता नहीं है। कोई छोड़ना लाख चाहे मगर संघ को नहीं छोड़ सकता, ये संघ का नियम होता है। इसलिए हर व्यक्ति को इसी के अंदर आना है और वो पहले से इसके अंदर है। इसीलिए आपको जुड़ना है और जोड़ना है। जिद है जुड़ने की, क्योंकि इसका जो नेता है वो संविधान है और संविधान ही आपको बचाएगा, संघ आपको बचाएगा, जुड़ना और जोड़ना आपको बचाएगा, क्योंकि आज तक जो जुड़े हैं वो बचे हैं। तो जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे बचेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां बचेंगे, जब जब जुड़ेंगे तब तक जुड़ेंगे। अभी जुड़ेंगे अभी बचेंगे और सौ साल बाद जुड़ेंगे सौ साल बाद बचेंगे। इसलिए आप जुड़िए और जोड़िए, और ये जो वी का निशान है इसको लगाते जाइए। इससे ये पहचान होती है कि आप जुड़ रहे हैं और जोड़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं और जुड़ रहे हैं। कुछ लोगों ने, कुछ संगठनों ने इस वी the people के जुड़ने और जोड़ने के शब्द में से आधा शब्द ले लिया है। वो ये कह रहे हैं लोगों से जोड़ो जोड़ो और जोड़ो वाला उन्होंने खत्म कर दिया है। यानी संगठनों में घबराहट फैल गई है तो वो कह रहे हैं कि हम भी लोगों को जुड़ने के लिए बोल रहे हैं, मगर वो खुद नहीं जुड़ रहे हैं। तो उनसे सब लोगों को कहना चाहिए कि भाई जोड़ो के साथ साथ जोड़ो भी लगाओ, पहले जुड़ो उसके बाद में जोड़ो, और तब तक जुड़ो और तब तक जोड़ो जब तक हम सब एक ना हो जाएं। और जब हम सब एक हो जाएंगे तो हमारी सारी समस्या अपने आप खत्म हो जाएंगी। ये प्रकृति का नियम है कि जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं उन पे कोई समस्या ही नहीं आती, फिर कोई आपको पीटने नहीं आएगा, आपको मान नहीं आएगा, आपका संविधान बदलने नहीं आएगा, जो अधिकार चले गए वो अधिकार भी आ जाएंगे। ये गारंटी है, 200% गारंटी है। इसको यकीन के साथ कर लें, इस पर खूब मनन कर लें कि जो लोग इकट्ठे हो जाते हैं उन पे कोई आफत नहीं आती, बल्कि वो लोगों पर आफत हो जाते हैं, वो लोगों के लिए जी का जंजाल हो जाते हैं, फिर वो दबंग हो जाते हैं, फिर वो आगे बढ़ जाते हैं। जैसे ashok के समय हम राजा थे, हम ही दबंग थे, हम ही पुराने दबंग हैं और हम ही आज के दबंग हैं। इसलिए इकट्ठा होना है और दबंग बनना है, इकट्ठा होना है और बच्चों को बचाना है, इकट्ठा होना है और देश को आगे बढ़ाना है। धन्यवाद।
बहुत बहुत साधुवाद सर। आज आपने हम सब चिकित्सकों को एक नया नाम खोज के दिया।
साधु।